Hello friends, welcome to GK point. दोस्तों, आज की वीडियो के सारे क्वेश्चन Boiler टॉपिक पे हैं और ये सारे क्वेश्चन हिंदी में पूछे गए हैं। तो चलिए अपनी नॉलेज को टेस्ट करते हैं और देखते हैं कि आप 10 में से कितने क्वेश्चंस का सही आंसर दे पाएंगे। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, Boiler पानी में से ऑक्सीजन खत्म करने के लिए किस केमिकल का प्रयोग किया जाता है? दोस्तों तीन ऑप्शन आपको दिए गए हैं, जो भी आपको सही आंसर लग रहा है नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। पांच सेकंड का समय है आपके पास। दोस्तों इन तीनों ऑप्शन में से हाइड्राजाइन का यूज किया जाता है ऑक्सीजन को रिमूव करने के लिए। Question number two, feed water pump का प्रेशर ड्रम स्टीम प्रेशर से कितने गुना ज्यादा रखा जाता है? दोस्तों काफी बार ये क्वेश्चन इंटरव्यू में पूछा जाता है Boiler Attendant को। तीन ऑप्शन है आपके पास, जो भी आपको सही आंसर लग रहा है नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। पांच सेकंड का समय है आपके पास। दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन ए, डेढ़ गुना ज्यादा। फीड वाटर पंप का प्रेशर स्टीम प्रेशर से डेढ़ गुना ज्यादा इसलिए रखा जाता है तभी वो पानी स्टीम के ऊपर दबाव बना के ड्रम के अंदर फिल हो पाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री, कौन सी टाइप का फ्यूल ऐश कंटेंट प्रोड्यूस नहीं करता? दोस्तों हम यहाँ पे टाइप की बात कर रहे हैं। तीन ऑप्शन आपको दिए गए हैं, जो भी सही लग रहा है नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। पांच सेकंड का समय आपके पास। दोस्तों इसका आंसर है option B, natural gas. Natural gas combustion के बाद किसी भी तरह का ऐश कंटेंट प्रोड्यूस नहीं करती। क्वेश्चन नंबर फोर, आईबीआर का पूरा नाम क्या है? दोस्तों यहाँ पे आपको आईबीआर की फुल फॉर्म बतानी है और इंटरव्यू में भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो पांच सेकंड आपके पास। आईबीआर की फुल फॉर्म है Indian boiler regulation. Question number five, boiler पे ड्राफ्ट कितने प्रकार के होते हैं? दोस्तों यहां पे आपको बताना है कि Boiler पे कितने प्रकार के ड्राफ्ट का यूज किया जाता है और उनके नाम कौन-कौन से हैं। पांच सेकंड आपके पास इसका आंसर देने के लिए। दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन बी थ्री, यानी तीन तरह के ड्राफ्ट का यूज किया जाता है Boiler पे, फोर्स ड्राफ्ट, इंड्यूस ड्राफ्ट और balance draft. Question number six, boiler पे कौन से दो कारण से एयर ड्राफ्ट को मेंटेन किया जाता है? दोस्तों ये क्वेश्चन भी इंटरव्यू में पूछा जाता है, तो पांच सेकंड आपके पास इसका आंसर देने के लिए। दोस्तों एयर ड्राफ्ट को दो रीजन से Boiler पे मेंटेन किया जाता है। पहला तो है कंप्लीट कंबशन के लिए और दूसरा है रिमूव फ्लू गैसेस, यानी फ्लू गैसेस को Boiler से बाहर निकालने के लिए। Question number seven, natural draft किसकी ऊंचाई पे निर्भर करता है? दोस्तों काफी बार ये क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है। तीन ऑप्शन आपको दिए गए हैं। पहला है चिमनी की ऊंचाई, दूसरा है Boiler की ऊंचाई और तीसरा है आईडी फैन की ऊंचाई। तो पांच सेकंड का समय है आपके पास।
दोस्तों, नेचुरल ड्राफ्ट चिमनी की ऊंचाई के ऊपर निर्भर करता है। Question number eight, boiler mounting का प्रयोग Boiler पे क्यों किया जाता है? दोस्तों, दो ऑप्शन आपको दिए गए हैं, जो भी आंसर लग रहा है कमेंट करके जरूर बताएं। पांच सेकंड का समय आपके पास। दोस्तों, ऑप्शन बी यहां पे राइट आंसर है, यानी सेफ ऑपरेशन के लिए माउंटिंग का प्रयोग किया जाता है और एफिशिएंसी को इंप्रूव करने के लिए Boiler पे एसेसरीज का यूज किया जाता है, जैसे कि एपीएच और HRU economiser. Question number nine, PPPU pump का पूरा नाम क्या है? दोस्तों, यहां पे आपको पप्पू पंप का पूरा नाम बताना है कि इसकी फुल फॉर्म क्या होती है। पांच सेकंड का समय आपके पास। दोस्तों, पप्पू पंप की फुल फॉर्म होती है pressure power pump package unit और इस पंप का यूज किया जाता है कंडेंसेट की रिकवरी के लिए। दसवां और आखिरी प्रश्न, दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर आपने कमेंट करके बताना है कि पीएसआई का फुल फॉर्म क्या होता है। दोस्तों, पीएसआई है जो वो प्रेशर का यूनिट है, आपने इसकी फुल फॉर्म कमेंट करके बतानी है। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पे इसे शेयर कर दें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।